Good morning news dot in जो आपको रखे सबसे आगे।
आप देख रहे हैं good morning news dot in और मैं हूं जिज्ञासा सिंह। त्यौहार और चुनाव दोनों का सीजन शुरू हो चुका है। इस बीच प्याज और आलू की आसमान छूती कीमतें एक बार फिर मुद्दा बन चुकी हैं। प्याज की कीमतें काबू करने के लिए सरकार ने कई कदम उठाए, बावजूद इसके प्याज की कीमतें फिलहाल कम नहीं हुई है। दिल्ली समेत देश के कई शहरों में आलू के दाम दोगुना हो चुके हैं, जबकि प्याज 50 परसेंट तक महंगी है। दिल्ली एनसीआर में प्याज की रिटेल भाव कई शहरों में 80 से पचासी रुपए प्रति किलो है। मुंबई में भी प्याज की कीमतें 80 से 90 रुपए प्रति किलो चल रही है। कंज्यूमर अफेयर्स मिनिस्ट्री के आंकड़ों के मुताबिक पिछले एक साल में थोक बाजार में आलू के दाम 108 परसेंट बढ़े हैं। साल भर पहले थोक में आलू एक हजार सात सौ उनचालीस रुपये क्विंटल बिकता था, जबकि अब भाव तीन हजार छह सौ तैंतीस रुपये क्विंटल हो गया है। शनिवार को प्याज के दाम पाँच हजार छह सौ पैंतालीस रुपये प्रति क्विंटल थे, जो कि साल भर में पहले एक हजार सात सौ उनचालीस का हुआ करते थे। यानी प्याज के रेट लगभग साल भर में सैंतालीस परसेंट बढ़ गए हैं। हालांकि आलू की कीमतें तो थोड़ी नरमी जरूर आई है। जो आलू 20 अक्टूबर के बाद 70 रुपए प्रति किलो चल रहा था, अब उसके भाव 45 से 50 रुपए के बीच आ गए हैं। मदर डेयरी के सफल दुकानों पर पिछले हफ्ते आलू अंठावन से बासठ रुपए किलो था, लेकिन प्याज की कीमतें अब भी काबू में नहीं आई है। प्याज के भाव कुछ दिन पहले 10 रुपए गिरे जरूर थे, लेकिन सप्लाई पूरी तरह बहाल नहीं होने के भाव से भी अब भी ये पचासी से नब्बे रुपए बिक रहा है। हालांकि सरकार का दावा है कि प्याज की कीमतें दिवाली से पहले काबू में आ जाएंगी, इसके लिए कई कदम उठाए गए हैं। प्याज की कीमतें और कम होने की उम्मीद इसलिए जताई जा रही है क्योंकि खबर के मुताबिक अभी तक देश में सात हजार टन प्याज आ चुके हैं। इसके अलावा दिवाली तक करीब पच्चीस हजार टन प्याज और आने की उम्मीद है। प्याज की कीमत प्याज की नई फसल आने के बाद कम हो जाएगी। बाजार में नई फसल भी अभी जल्दी आ जाएगी। जानकारों का कहना है कि नए माल आने से प्याज के तेवर में और नरमी देखने को मिल सकती है। प्याज के साथ आलू की भी कीमतें काबू में रहे, इसलिए आलू की इंपोर्ट ड्यूटी पर 10 लाख मीट्रिक टन 10 परसेंट का कोटा तक किया गया है। सरकार ने इस कोटे को 31 जनवरी 2021 तक के लिए लागू किया है। फिलहाल आलू की औसत कीमतें बयालीस रुपए के करीब है। दालों की कीमत फिलहाल स्थिर हो गई है। चीनी की औसत कीमत फिलहाल चालीस रुपए के करीब है, जो कि इस साल स्थिर रहेगी।
Good morning news dot in जो आपको रखे सबसे आगे।